Hello friends, my name is Rajan. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम एक इमेज slider कैसे क्रिएट कर सकते हैं with the help of HTML, CSS and Splide Slider. So guys, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने एक इमेज slider क्रिएट किया हुआ है with the help of HTML, CSS and Splide Slider. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे स्लाइड्स आ रही है और ये ऑटोमेटिकली चेंज भी हो रही है। आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली चेंज होगी अभी ये। ये देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्लाइड हो रही है और यहाँ पे एरो के क्लिक करने पे भी यहाँ पे ये स्लाइड होती है और यहाँ पे जो हमारे डॉट्स हैं इनके क्लिक पे भी यहाँ पे हमारी स्लाइड्स चेंज होती है। और ये जो हमारा slider है ये रिस्पॉन्सिव भी है, तो आपको मैं रिस्पॉन्सिव व्यू दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो हमारा slider है ये रिस्पॉन्सिव है। तो गाइज आज की इस वीडियो में हम इसी slider को क्रिएट करना सीखेंगे। गाइस अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मैं अपनी Instagram Id का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए गाइस हम इस slider को क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसका फोल्डर स्ट्रक्चर दिखा देता हूं। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे एक फोल्डर बनाया है splide slider नाम से और इसके अंदर एक CSS नाम का फोल्डर है और यह है इमेजेस का फोल्डर जिसके अंदर हमारी इमेजेस हैं और ये है HTML की फाइल। मैंने यहाँ पे HTML की फाइल को और CSS की फाइल को सबलाइम टेक्स्ट में ओपन किया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये हमारी CSS की फाइल है। HTML की फाइल में मैंने यहाँ पे HTML का सिंटेक्स लिखा हुआ है और यहाँ पे टाइटल में मैंने लिखा है splide slider और यहाँ पे लिंक टैग का यूज करके मैंने CSS की फाइल को HTML की फाइल के साथ लिंक कर दिया है और यहाँ पे मैंने कुछ कमेंट दिया है splide CSS CDN। Splide slider use करने के लिए हमें splide slider का CDN लगाना पड़ेगा, CSS का और JS का। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि CDN हमें कैसे लगाना है। आपने इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है splidejs.com और यहाँ पे जाके मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे जाके मैं JS delivery पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे आपको ये फाइल्स दिख जाएगी। मैं इस पे क्लिक करूंगा और आपके सामने ये फाइल ओपन हो जाएगी और मैं इस लिंक को कॉपी करके यहाँ पे मैं स्क्रिप्ट टैग में लगा दूंगा। मैं चेक कर लेता हूँ वो JS की फाइल है, ये splide min dot J S है, तो इसको मैं यहाँ पे लगाऊंगा। तो यहाँ पे मैं स्क्रिप्ट टैग का यूज करूंगा और यहाँ पे मैं लिखूंगा SRC और यहाँ पे मैं लिंक डाल दूंगा और इसे सेव कर दूंगा। JS का CDN लगाने के बाद यहाँ पे मैं splide के CSS का CDN लगाऊंगा, तो इसको मैं क्रॉस कर देता हूँ। यहाँ पे CSS का CDN ये रहा splide min dot C S S, इस पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं लिंक टैग का यूज करूंगा और href में डाल दूंगा और इसे मैं सेव कर लेता हूँ। तो गाइज हमने यहाँ पे CDN लगा दिए हैं और अब हम यहाँ पे स्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे जो कि Splide Slider चलाने के लिए इम्पोर्टेंट है। उसके बिना Splide Slider वर्क नहीं करेगा अगर आप ये स्ट्रक्चर नहीं क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करता हूँ, इसको यहाँ पे मैं क्लास दूंगा Splide। आपको यहाँ पे सेम क्लासेस देनी पड़ेगी। Splide के अंदर यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करूँगा, इससे मैं क्लास दूंगा splide underscore underscore track. Track के अंदर यहाँ पे मैं डिव टैग का यूज़ करूँगा और इसे मैं क्लास दूंगा splide underscore underscore list और splide लिस्ट के अंदर यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करूँगा जिसको मैं क्लास दूंगा splide underscore underscore slide. Guys ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ये इंपॉर्टेंट है, आपको इतना स्ट्रक्चर तो क्रिएट करना ही पड़ेगा। और ये जो हमारी Splide स्लाइड है, ये जो अंदर की स्लाइड्स रिपीट होती है जो कि ये वाली है, ये है हमारी Splide स्लाइड जो कि रिपीट हो रही है। तो इसके अंदर हम कुछ भी डाल सकते हैं, इमेज, टेक्स्ट, कुछ भी जो भी आप रखना चाहो। आपको यहाँ पे Splide JS की साइट पे काफ़ी सारे यहाँ पे डेमोज दिख जाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे डेमोज हैं, आप कोई भी यहाँ पे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। हम यहाँ पे यूज़ करेंगे ब्रेक पॉइंट्स, यहाँ पे ब्रेक पॉइंट्स वाला अभी आएगा, ये रहा ब्रेक पॉइंट्स वाला। और यहाँ पे मैं कोड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से इस कोड को कॉपी करके यहाँ पे मैं एक स्क्रिप्ट टैग लूँगा और इसके अंदर लगा दूंगा। और यहाँ पे जो Splide क्लास आप देख रहे हैं वो हमने यहाँ पे दी थी और इसी क्लास पे हमने Splide Slider को इनिशियलाइज किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे हम सिंपल slider क्रिएट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं सिर्फ यहाँ पे इमेजेस हैं, तो इमेजेस हम यहाँ पे लगा लेते हैं। तो इसके अंदर यहाँ पे मैं अपनी मर्जी से कोई भी स्ट्रक्चर क्रिएट कर सकता हूँ। तो हमें जस्ट इमेज चाहिए, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा I M G underscore box और इसके अंदर मैं इमेज टैग का यूज़ करूंगा और इमेज का सोर्स डाल दूंगा images slash slide hyphen one dot J P G. Save करता हूं और इसे मैं ब्राउज़र में ओपन कर लूंगा। आप यहां पे देख सकते हैं कि एक इमेज यहां पे आ चुकी है और यहां पे आप देख सकते हैं एरोज भी आ रहे हैं। तो हम यहां पे बाकी की इमेजेस लगा लेते हैं। यहां पे मैं Splide स्लाइड डिव को कॉपी करूंगा, इसको मैं कॉपी करता हूं, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और यहाँ पे इमेजेस का नाम चेंज कर देता हूँ nine eight seven six five four three two.
यहाँ पे टोटल हमारे पास नौ स्लाइड्स हो गई है, आप देख सकते हैं। सेव करता हूँ, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा slider है वो यहाँ पे वर्क कर रहा है। यहाँ पे एरोज आ रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डॉट्स आ रहे हैं और यहाँ पे slider हमारा वर्क कर रहा है। तो अब हम थोड़ा इसे ठीक कर देते हैं। यहाँ पे काफ़ी लंबा आ रहा है क्योंकि यहाँ पे जेएस में यहाँ पे हाइट लगी हुई है, आप देख सकते हैं। तो इसे मैं यहाँ से हटा देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए, और इसे भी हटा दूंगा। सेव करता हूँ, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पे हाइट अभी भी नहीं हटी। यहाँ पे मैं इंस्पेक्ट करके चेक करता हूँ कि क्या इशू आ रहा है। तो हमें यहाँ पे पर पेज करनी पड़ेगी फोर इमेजेस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे चार इमेजेस अब दिखाई दे रही है और हमें इस पे सीएसएस लगानी पड़ेगी क्योंकि आप देख सकते हैं कि इमेज ये अपने डिव से बाहर जा रही है। तो यहाँ पे सीएसएस में मैं सारी इमेजेस को मैक्स विड्थ दे दूंगा हंड्रेड परसेंट। सेव, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश। तो आप देख सकते हैं कि अब जो इमेजेस हैं वो थोड़ी छोटी आ रही है और यहाँ पे गैप भी आ रहा है क्योंकि यहाँ पे गैप की प्रॉपर्टी लगी हुई है, आप देख सकते हैं। और इस गैप को हम बढ़ा और घटा भी सकते हैं। आप देख सकते हैं अभी टू आर ई एम लगा हुआ है तो यहाँ पे टू आर ई एम स्पेस आ रही है। और अब मैं आपको यहाँ पे बाकी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके बताता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे लगी हुई है पर पेज फोर, पहले थ्री लगी हुई थी तो यहाँ पे तीन स्लाइड शो हो रही थी, मैंने फोर कर दिया तो यहाँ पे फोर स्लाइड शो हो रही है। और जब मैं यहाँ पे एरो पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बारी में चार स्लाइड चेंज होती है। मैं चाहता हूँ यहाँ पे एक ही स्लाइड चेंज हो, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा पर मूव वन, सेव, ब्राउजर में जाके रिफ्रेश। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे कि एक ही स्लाइड यहाँ पे चेंज होगी। ये देखिए, पर मूव के बाद बारी आती है पैडिंग की। पैडिंग मैं यहाँ पे यूज करूंगा थ्री आर ई एम और यहाँ पे कोमा सेव। तो पैडिंग से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो स्लाइड्स हैं उसका थोड़ा-थोड़ा पार्ट दिख रहा है और यहाँ पे गैप मैं थोड़ा कम कर दूंगा वन पॉइंट फाइव, सेव, ब्राउजर में जाके रिफ्रेश। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहली स्लाइड का पार्ट नहीं दिखाई दे रहा है यहाँ पे और यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और जैसे ही मैं लास्ट स्लाइड पे जाऊंगा तो ये पहले पे भी नहीं जाएगा। तो इस चीज़ को करते हैं हम कि जब हम लास्ट स्लाइड पे पहुंच जाएं और यहाँ पे क्लिक करें तो slider हमारा बंद ना हो। तो पैडिंग के बाद यहाँ पे मैं टाइप का यूज़ करूँगा और सिंगल कोट्स के अंदर मैं दूंगा लूप और यहाँ पे कॉमा दे दूंगा, सेव, रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अब यहाँ पे जो स्लाइड नहीं दिख रही है इसका कुछ पार्ट दिखाई दे रहा है और यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है। और जैसे ही मैं अब लास्ट स्लाइड पे पहुंचूंगा तो आप देख सकते हैं कि ये ऑटोमेटिकली फर्स्ट स्लाइड पे चला जा रहा है, ये देखिए। तो लूप के बाद हम बात करेंगे ड्रैग की। यहाँ पे मैं ड्रैग प्रॉपर्टी का यूज़ करूंगा और सिंगल कोट्स में लिखूंगा फ्री, यहाँ पे कॉमा दे दूंगा, सेव, रिफ्रेश। अब आप देखेंगे जैसे ही मैं इसको ड्रैग करूंगा तो ये एकदम फ्रीली मूव करेगा। ये देखिए, ये देखिए कहीं भी रुक जाएगा। और इसके बाद बारी आती है स्नैप। स्नैप की वैल्यू सिंगल कोट्स में नहीं आएगी, तो यहाँ पे मैं दूंगा ट्रू, कॉमा, सेव, ब्राउजर में जाके रिफ्रेश। तो स्नैप का मतलब क्या हुआ कि आप देखेंगे जैसे ही मैं स्लाइड कर रहा हूँ तो यहाँ पे ये स्लाइड नहीं हो रहा है, क्योंकि मुझे ये पूरी स्लाइड यहाँ पे ड्रैग करनी पड़ेगी तभी यहाँ पे ये चेंज होगा। ये देखिए यहाँ पे पूरी स्लाइड चेंज हुई। अब देखिए ये स्लाइड नहीं हो रहा है क्योंकि स्नैप ट्रू है। मैं आपको स्नैप फॉल्स करके बताता हूँ। सेव, रिफ्रेश। तो यहाँ पे देखिए मैंने ड्रैग किया यहीं पे रुक गया, ड्रैग किया यहीं पे रुक गया, पूरी इमेज यहाँ पे नहीं आई है। और जैसे ही मैं ट्रू करूँगा तो वो पूरी इमेज ही स्लाइड होगी। ये देखिए, तो स्नैप ट्रू के बाद यहाँ पे हम पेजिनेशन को हाइड भी कर सकते हैं और यहाँ पे एरोस को भी हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा arrows false, pagination false, comma, यहाँ पे सेव करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो डॉट्स आ रहे थे वो यहाँ पे हाइड हो चुके हैं और यहाँ पे जो एरो आ रहा था वो भी यहाँ पे गायब हो चुके हैं क्योंकि हमने यहाँ पे इसे फॉल्स कर दिया है दोनों को। यहाँ पे हम एक और प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, auto play true, comma, save, browser में जाके रिफ्रेश। अब आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्लाइड चेंज होगी। ये देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे हमारा slider चल रहा है। ये देखिए। तो गाइज ऑलमोस्ट मैंने आपको सारी प्रॉपर्टीज यहाँ पे बता दी है। तो अब हम इसकी थोड़ी सी CSS कर लेते हैं। मैं यहाँ पे एरोस को वापस से ट्रू कर देता हूँ और पेजिनेशन को भी, pagination true, arrows true, save, browser में जाके रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एरोज यहाँ पे आ चुके हैं और डॉट्स यहाँ पे आ चुके हैं। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इन एरोज की और डॉट्स की CSS कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे इसकी CSS करते हैं। तो यहाँ पे CSS file में चलते हैं। यहाँ पे मैं सबसे पहले बॉडी की CSS करूंगा और slider को सेंटर में ले आऊंगा। Display grid place items centre height 100 VH, save, browser में जाके रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि slider सेंटर में आ चुका है और यहाँ पे मैं बॉडी को बैकग्राउंड कलर दे दूंगा, background colour hash two D three four three six, save, browser में जाके रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बैकग्राउंड कलर यहाँ पे आ चुका है। बॉडी की CSS करने के बाद यहाँ पे जो हमारा slider है वो लेफ्ट राइट से काफी चिपक रहा है, तो इसको हम पैडिंग देंगे। तो पैडिंग देने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा slider है उसको हम एक डिव में रैप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक डिव देता हूँ और इसको मैं क्लास दूंगा slider अंडरस्कोर रैपर। यहाँ पे आप कोई भी क्लास दे सकते हैं अपने हिसाब से। कट करता हूँ क्लोजिंग टैग को और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा, सेव, रिफ्रेश। और यहाँ पे मैं इस क्लास को कॉपी करूंगा, यहाँ पे जाके डॉट लगा के पेस्ट करूंगा, और यहाँ पे मैं पैडिंग दूंगा 50 pixel top bottom, left right से 15 पिक्सल। सेव, ब्राउजर में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि साइड से गैप आ गया है। और यहाँ पे मैं मैक्स विड्थ का यूज करूंगा 1240 pixels, margin 0 auto, save, refresh. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैक्स विड्थ वर्क कर रही है। यहाँ पे अब हम इन एरोस की सीएसएस करेंगे। तो यहाँ पे इंस्पेक्ट करके मैं क्लास देख लेता हूँ। यहाँ पे जो क्लास आ रही है वो आ रही है splide underscore underscore arrow. तो यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे जाके डॉट लगा के पेस्ट करूँगा और यहाँ पे इसकी सीएसएस करूँगा। ओपेसिटी 1, विड्थ में यहाँ पे कर दूंगा 2.5 REM, हाइट में यहाँ पे कर दूंगा 2.5 REM और बैकग्राउंड कलर का यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा hash F B C five three one. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एरो की सी एस एस यहाँ पे हो चुकी है। अब मैं इस पेजिनेशन के सी एस एस करूँगा और इसे थोड़ा बॉटम में लेके आऊँगा। तो यहाँ पे इसकी क्लास देखते हैं क्या आ रही है। यहाँ पे क्लास आ रही है Splide पेजिनेशन, इसे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आके डॉट लगा के पेस्ट करूँगा और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा bottom minus two R E M. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डॉट्स जो है वो थोड़े बॉटम में आ चुके हैं। अब मैं इसका जो एक्टिव डॉट है उसका कलर चेंज करूंगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन सी क्लास आ रही है एक्टिव पे। यहाँ पे ये क्लास आ रही है, इस एक्टिव कॉपी करता हूँ, यहाँ पे जाके पेस्ट कर लूंगा, यहाँ पे डॉट लगाऊंगा और स्पेस यहाँ से रिमूव कर दूंगा क्योंकि जो दोनों क्लासेस हैं वो एक ही एलिमेंट पे हैं और इनका जो पेरेंट है वो है slider रैपर। तो यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पे मैं ओपेसिटी दूंगा 1 और बैकग्राउंड कलर यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा जो यहाँ पे एरो पे यूज़ किया था। पेस्ट, सेव, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक्टिव डॉट का कलर यहाँ पे चेंज हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो एरोज हैं ये इसके अंदर आ रहे हैं slider के। हम इसे बाहर भी कर सकते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ कि इसे बाहर कैसे करना है। यहाँ पे मैं मीडिया क्वेरी का यूज़ करूँगा, at the rate media screen and यहाँ पे मैं मिन विड्थ लिखूंगा 640 पिक्सल और यहाँ पे मैं slider रैपर क्लास को कॉपी करता हूँ और Splide को यहाँ से कॉपी करता हूँ, डॉट लगा के पेस्ट, और इसे मैं पैडिंग दे दूंगा टॉप बॉटम से 0, लेफ्ट राइट से 4 R E M. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो हमारे एरोज हैं ये यहाँ पे आउटसाइड द slider हो चुके हैं। वो आपकी अपनी चॉइस है कि आपने इसको अंदर रखना है या बाहर रखना है। और मिन विड्थ में मैंने इसको इसलिए लगाया है क्योंकि ये जो एरोज है ये मैं चाहता हूँ कि सिर्फ 640 के ऊपर ही बाहर रहे, क्योंकि 640 के बाद यहाँ पे स्लाइड्स हमारी चेंज हो जाती है। मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ब्रेक पॉइंट्स यहाँ पे यूज़ किया है हमने, और जैसे ही 640 पिक्सल पे हमारा slider चलेगा तो जो स्लाइड्स है वो सिर्फ दो दिखेगी और गैप जो है वो इतना हो जाएगा। और 480 पे हमारी जो स्लाइड है वो एक ही दिखेगी और गैप जो है वो 0.7 आर ई एम रहेगा। तो यहाँ पे मैं आपको इंस्पेक्ट करके रिस्पॉन्सिव व्यू दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ 641, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 641 पे तो ये ऐसे चल रहा है। जैसे ही मैं 640 करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो स्लाइड शो हो रही है। और जैसे ही 639 करूँगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो पैडिंग थी ये वाली जो हमने मिन विड्थ में लगाई थी यहाँ पे सी एस एस में, वो यहाँ से हट चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे ही 640 करूँगा तो आप देखेंगे वो पैडिंग लग गई है, ये देखिए। और जैसे ही 639 करूँगा वो पैडिंग यहाँ से हट गई है। और यहाँ पे मैं 480 करता हूँ, 480 में आप देख सकते हैं कि एक ही स्लाइड यहाँ पे दिखाई दे रही है और ये कितना ऑसम लग रहा है। यहाँ पे हम ये जो पैडिंग थी इसकी वैल्यू चेंज कर सकते हैं, मैं आपको करके बताता हूँ। यहाँ पे चलता हूँ मैं स्क्रिप्ट में और यहाँ पे मैं पैडिंग कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ। यहाँ पे थ्री आर ई एम की जगह मैं कर दूंगा 1.5 आर ई एम और इसे मैं कॉपी करूंगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। सेव, ब्राउजर में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पैडिंग यहाँ पे कम हो चुकी है। गाइस ये जो हमारा slider है ये यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। गाइस अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले वीडियो में।